आईफून 7 डिटेयर रिव्यू इन 2024 क्योंकि ये वाला फून आट साल प्रान आईफून है और स्टिल इस टैम भी बहुत ज्यादा डिमार्ड में रहते हैं आप लोगों की बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट आड़ी थी कि आप आईफून 7 को 224 में बाय करना चाहिए या नहीं इसकी PUBG परफॉर्मस कैसी देखने को मिलती है इसके कैमराज कहां स्टैंड़र करते हैं उसके असासत इसकी बैटरी एंड चार्जिंग की टाइम कितना की देखने को मिलता और उसके इलावा इसमें अपडेट कहों से देखने को मिल रही है इसमें WhatsApp फेसबूक इंस्टाग्र क्म सारे अफ smoothly दंड कर जाते हैं या नहीं कर जाते आपके सारे क्वेस्टन का आंसर आज इस वीडियो में मिलने वाला है आप वीडियो पूड़ी देखिए उमेदेए इस वीडियो के देखने के बाद आपके सारडे डॉट क्लियर हो जाएंगे कि आने वाल टाइम में देखने को मिलती है जहां पर इसकी बिल्ट तो बहुत ज्यादा मजबूत हो जाती है और उसके उपर इसमें हमें यहां पर अंटीनर्स देखने को मिलते है और बैकसाइड पर हमें एक सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जो कि अभी तक भी आईफून, आईफून SE 23 में भी यह वाली चीज़ उसने दी थी कि कुछ यह ऐसा ही डिजाइन था तो ओवराल यह वाला डिजाइन कुछ आउटडेटड फील नहीं होता बहुत ज्यादा प्रीमियम है अब जिस तरह मर्दी फील करिए आपको बहुत प्रीमियम देखने को मिलता है तो डिजाइन वाइस तो मेरा मोस्ट फेवरेट फून है आईफून सेवन आप इसको जूर्र कंसिडर कर सकते हो अब आ जाते हैं इसके फ्रंट डिस्प्ले के ओपर अगर आप इसकी डिस्प्ले की बात करते है न इसके अनर हमें एक IPS डिस्प्ले देखने को मिलती है जो कि फोर पॉइंट सेवन इंच की है डिस्प्ले से हैसिस मुझे कोई शिकायत नहीं है बैजस को छोड़ के और अगर आप इसके व्यूइंग अगरा की बात करते हैं तो व्यूइंग अंगल भी मुझे बहुत ज्यादा एक्वरेट देखने को मिले हैं और डे टाइम में यूजर की बात करते हैं जिस में में गट्रेयन को मिलते हैं जिसकी वज़ह से इसकी डे टाइम वीजबिल्टी बी बहुत ज्यादा अच्य देखने को मिलती है मुझे को इश्यूद देखने को नहीं मिला ना डे टाइम है जरूर करते हैं तो डेफिनेर्टली आप इसको डिस्प्ले लिए भी जूरूर कसिडर इसके साथ आप बहुत डिसर सी इमेज निकाल सकते हो यह वह वाइद आईफून है जिसमें आपको कुछ कलर ग्रेडिंग देखने को नहीं मिलती है एपल की तरफ से बिलकुल नैचरल पिक्टर देखने को मिलती है जिनका फाइदा यह है कि आप इनको बहुत ज्यादा अच् प्राइज में आपको 4K वीडियो रिकॉर्डिंग देखने को मिलती है 4K 30 एपेस और 1080p 60 एपेस के उपर आपको स्टेबिलेजेशन भी देखने को मिल जाती है तो वीडियो रिकॉर्डिंग वाइज बहुत कमाल फून है इस प्राइज में कोई भी टेक्नो इन फिनिक्स कि किसी भी और कॉंपनी एंट राइट फून को ठालो इतनी अच्छी वीडियो ग्राफिव वाला फून आपको प्रवाइड बिल्कुल नहीं करने वाला तो डेफिनेटली वीडियो ग्राफिक अगर आपका काम है तो आप इसको जूर्ड कर सकते हो अब थोड़ी फोटोग्र में काफी ज्यादा स्ट्रगल करता है वो एक चीज़ आपको देखने को मिलती है बाकि काफी नैच्रल पिक्च्छ से हैं जितको आप बात में अच्छे से एडिट भी कर सकते हो डिटेल एडिट कर टेटोरियल मेरे चैनल पे मुझूद है और अभी तक वीडियो देख रहे तो वीडियो नेक्स्ट आप तक पहुंचेगी ही नहीं तो मेरे बानी करके वीडियो का लाइक जरूर कर दीजिएगा उसके बाद बात कर लेते हैं इसकी पब जी की परफॉर्मस की एंड नॉर्मल परफॉर्मस की अगर आप पब जी की बात करते हैं जिसके अंदर काफी ज्यादा टाइम पब जी खेली जाती है मेरे घर के अंदर ये मेरे काफी ज्यादा टाइम से यूज़ हो रहा है यह वाला फून मेरे पास जिसकी परफॉर्मस की बात करते है तो आपको 40 IPS का गेम प्ले देखने को मिलता है डिटेल गेम का टेस्ट मैंने अपने चैनल पर ड जादा मुश्कल हो जाता है उसके बाद अगर अब तो सर्दियें चल रही है अब कोई इशू नहीं है लेकिन अगर आप गर्मियों में खेलते हैं तो यह हीड भर भर के होता है गेम खेलते वकर तो यह प्रोब्लम देखने को मिलती है लेकिन फाइर कुनेक्टिविटी की बात करते हैं और आप इसकी हीटें को परदाश कर सकते हैं आप कुछ ऐसे प्लेयर हैं जिसको सिर्फ कंपिटिशन अच्छा चाहिए और कम प्राइज में चाहिए तो दी बेस्ट है अच्छी फाइर कुनेक्टिविटी मेरा निख्याल के एपल से इच्छी कोई भी और डि देखने को नहीं मिलती तो गेमिंग के लियास से मैं इसको टाई ही डिक्लेयर करूंगा आप इसको कसिडर कर भी सकते हो और नहीं भी हाँ अगर आप नॉर्मल यूजर्स वाली गेमिंग की बात कर जासे सब्बेसाफर टॉम वोकिंग गयरा की तो वो तो आप बहुत अच् को ज़रूर कंसिडर कर सकते हो पर्फॉर्मस में आपको अभी भी कोई कमी देखने को नहीं मिलती जो कि काफी अच्छी बात है क्योंकर यार यह वाला फून बहुत ज्यादा पुराना आईफून है अब यह देखो ना यह 2016 में लाउंज हुआ था और इस टेम भी आईफू देखने को नहीं मिलेगी आप इसमें यूट्यूब यूज करो आप इसमें इस्ट्राग्राम यूज करो आप इसमें फेस्बुक यूज करो जो मर्दी यूज करो आपको बहुत अच्छी प्रफॉर्मस देखने को मिलेगी तो प्रफॉर्मस के लिया से कोई कमी देखने को को नहीं मिलती अब बात कर लेते हैं इसकी बैटरी टैमिंग है चार्जिंग की चार्जिंग है बैटरी टैमिंग में मुझे इस फून ने थोड़ा सा नराश किया है आप देख सकते हैं किस्टम यह 88% के उपर और सिर्फ तक्रीबां 30 मिनट हुए है मुझे इसको यूज करते अगर कोई 10 या 15 माट का चार्ज यूज करते हैं तो यह बल फून अड़ाई गैंटे ले जाता है चार्ज होने में तो कुछ इस तरह कि इसकी चार्जिंग टाइम हमें देखने को मिलता है तो चार्जिंग टाइम एंड बैटरी के लिहाज से मैं इस फून को इतना अच्छ यह बस एक चोटा सा ड्रॉबैक यह वाला है इस फून का बाकी आपको हर चीज बहुत ही अच्छी देखने को मिलती है डिस्प्ले आप गुजारा कर सकते हो इसकी डिस्प्ले के साथ भी अब अगर मेरे फाइनल के लिजन की बात करते हो कि 224 में इस फून को बाइक करना है या नहीं करना तो सिंपल सी बात है कुछ यूजर बाइ कर सकते हैं कुछ यूजर बिलकुल बाइना करें नमबर वन अगर आप पाकिस्तान में हैं और आप कोई बड़ी डिवाइस यूज़ करे हो जैसे 13, 14 या 15 और आप 9 पीटिय यूज़ करे हो साथ में एक पीटिय अप इसके साथ अगर आप गेमिंग करना चाहते हो तो मैं आपको कोई इतना हाडली रेकमेंट नहीं करता यह वाला फून गेमिंग में बस नॉर्मल नॉर्मल यह आप अगर इसके साथ कूछ फैन लगा लो तो आप अच्छी गेम निकाल पाओगे अध्रवाइस आप इससे जिसको अपनी जेब में बिल्कुल भी वजन नहीं चाहिए हो चाहता है कि मुझे ऐसे फिल हो के मेरी पॉकेट खा लिया है और श्लिम एंड लाइट डिवाइस चाहिए और एक पावरफुल डिवाइस हो इस प्राइज में आने वाले किसी भी एंडॉइड से बेहतर हो तो मैं सारे आईफून को लूँगा और सारे आईफून को ही मैं रिवियू करने वाला हूँ उस चीज़ के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख सकते हो और अपने बाई को दीजिए जादत मिलते कि से नेक्सर बहुत इंट्रस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए अला हाफिज